हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में हम <clears throat> GST की थ्री बी रिटर्न बनाएंगे। पर इस रिटर्न में क्या खास है? इस रिटर्न में खास ये है, इस एक तो इस रिटर्न में हम टैक्स शो करेंगे जीएसटी का, ठीक है ना, जो जमा कराने वाला है वो शो करेंगे। और उसके बाद जी अगर कुछ इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट भी शो करेंगे GSTR 3B में, और लेट फीस भी शो करेंगे। तो वो एंट्री हम आज इस रिटर्न में डालनी है। कौन सी जीएसटी की लेट फीस की एंट्री डालेंगे, इंटरेस्ट की एंट्री डालेंगे। और <clears throat> चलिए सबसे पहले हमें एक लेजर अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, एक खाता। तो उसके लिए मैंने क्रिएट कर लिया अकाउंट, तो वो दिखा रहा हूँ आपको। मास्टर में जाके मॉडिफाई करके GST Late Fees, ये देखिए GST Late Fees फीस के नाम पे ये मैंने अकाउंट बना लिया। और इसको एक्सपेंसेस इनडायरेक्ट एडमिन में आपने भी रखना है, जीएसटी नोट एप्लीकेबल करके इसको सेव कर लेना है आपने। और इसके स... <clears throat> उसके बाद ये और जीएसटी रिपोर्ट में जाएंगे, जीएसटी समरी, तो ये हमारी समरी है, ये हमारी समरी है। तो अब सबसे पहले देखना है कि टैक्स कितना जमा कराने वाला बनता है और कौन सा टैक्स जमा कराने वाला है। तो ये मैंने कैलकुलेटर खोल लिया है, तो इसमें है हमारा जीएसटी आउटपुट जीएसटी, मतलब ये एक हज़ार बीस रुपये टैक्स है, एक हज़ार बीस माइनस इनपुट जीएसटी जो परचेज के परचेज पे टैक्स है वो छः सौ नब्बे रुपये माइनस छः सौ नब्बे, तो ये तीन सौ तीस रुपये टैक्स जमा कराने वाला हो रहा है। तो कौन सा टैक्स जमा कराने वाला हो रहा है? नौ सौ में से ये देखिए दो सौ पचपन है, दो सौ पचपन में साठ तो कम हो जाएगा, तो दो सौ पचपन में ये साठ रुपये किया तो एक सौ पंचानवे, दो सौ पचपन में एक सौ पंचानवे साठ रुपये किया तो इस पर एक सौ पंचानवे आ गया। <clears throat> तो ये तो हमारा दोनों टैक्स तो जमा कराने वाले बने नहीं, सी जी एस टी और एस जी एस टी, ये तो दोनों का I T C आ गया है एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे। तो नौ सौ में से एक सौ अस्सी करेंगे तो ये आ रहा है टैक्स जमा कराने वाला। तो अब क्या कैसे कैलकुलेट करेंगे इसको? तो <clears throat> ये यहाँ पे देखिए एडजस्टमेंट दिखाया हुआ है, ये आउटपुट है, ठीक है ना, सेल के ऊपर नौ सौ रुपये टैक्स है जो कि IGST की सेल की है, मतलब <clears throat> पंज, ये अपनी फर्म पंजाब में, पंजाब से बाहर की सेल की हुई है, जैसे दिल्ली में सेल किया है तो IGST टैक्स लगा लगता है उस पर। नौ सौ माइनस सबसे पहले आईजीएसटी इनपुट, ये देखिए इनपुट एक सौ अस्सी रुपये है, नौ सौ में से एक सौ अस्सी माइनस कर देंगे तो ये सात सौ बीस रुपये आ गया। तो एक सौ पंचानवे सी जी एस टी, एक सौ पंचानवे एस जी एस टी बचा है, तो माइनस करेंगे फिर एक सौ पंचानवे सी जी एस टी, फिर माइनस करेंगे एक सौ पंचानवे एस जी एस टी, तो ये दोनों हमने माइनस कर दिए तो तीन सौ तीस रुपये टैक्स ये जीएसटी पेबल दिखा रहा है, इतना जमा कराने वाला। तो ये जो तीन सौ नब्बे रुपये है ना, एक सौ पंचानवे प्लस एक सौ पंचानवे ही है, यही है। देखिए एक सौ पंचानवे प्लस एक सौ पंचानवे, तीन सौ नब्बे रुपये आ गया ना। <clears throat> मतलब आउटपुट जीएसटी 900 में आईजीएसटी जो है आउटपुट 900 में से 180 लेस किया पहले, उसके बाद फिर सीजीएसटी का एक सौ पंचानवे लेस किया और एक सौ पंचानवे इसका किया एसजीएसटी का, तो तीन सौ तीस रुपये बैलेंस रह गया। तो इसकी मैंने एंट्री डाली है, एक जर्नल वाउचर की एंट्री डाली है, तो बीजी में भी एफ फोर से एंट्री डल जाती है। आइए ये तीन सौ नब्बे रुपये यहाँ पे कैसे आ गया है, ठीक है ना, वो कैसे लेके आया हूँ मैं। इसको दो बार क्लिक किया मैंने, दो बार क्लिक करने पर तो ये देखिए आईजीएसटी आउटपुट, देखिए इनपुट पहले तो सीजीएसटी इनपुट है ना, एक सौ पंचानवे रुपये इसको क्रेडिट कर दिया और एसजीएसटी इसको भी क्रेडिट कर दिया और डेबिट हो गया तीन सौ नब्बे रुपये आईजीएसटी, क्योंकि आईजीएसटी हमारा जमा कराने वाला बन रहा था ना, तो एक सौ पंचानवे की दोनों को एंड, दोनों एंट्री इसको क्रेडिट कर दिया और आईजीएसटी आउटपुट को डेबिट कर दिया। ऐसे एंट्री डालनी है एक जर्नल वाउचर के थ्रू। और यहाँ पे ये देखिए जीएसटी टैक्स एडजस्टमेंट सेलेक्ट करना है। जब ये एंट्री डल गया फिर एफ टू करेंगे ना, तो यहाँ पे GST adjustment type, cross adjustment, IGST, CGST, SGST, ये आपने सेलेक्ट करना है। तो उसके बाद इसको <clears throat> save कर देना है। तो ठीक है ना, वो वाली कैसे विंडो आएगी, अगर आप यहीं पे टैक्स एडजस्टमेंट पे एफ फोर करेंगे ना, तो इनपुट आउटपुट एडजस्टमेंट करेंगे तो ये देखिए यहाँ से आ जाती है ऑप्शन। ठीक है, ये आप यहाँ से डाल लीजिए एंट्री, या तो एफ आप जर्नल वाउचर के थ्रू एंट्री डाल लीजिए, जाके ट्रांजेक्शन में जाके जर्नल वाउचर। ये हो गया यहाँ, यहाँ पे हमारा तीन सौ तीस रुपये। <clears throat> तो ये देखिए लेज, लेजर बैलेंस यहाँ पे बिल्कुल जीरो आ रहा है, मतलब ना कुछ जमा कराने वाला ना कुछ लेना देना कुछ नहीं है, जीरो आ रहा है। तो ये कैसे आया है, तो वो इसलिए आया क्योंकि तीन सौ तीस रुपये जो टैक्स था ना वो मैंने पे कर दिया है, ठीक है ना, उसकी एंट्री डाल दी है, टैक्स की पेमेंट कर दी है, इसलिए यहाँ पे जीरो आ रहा है। तो ये जो तीन सौ तीस रुपये जमा कराने वाला था वो मैं ये पेमेंट कर दिया, ये देखिए तीन सौ तीस, तीन सौ तीस जमा कराने वाला पेबल बन रहा था, ये देखिए टैक्स पेबल, तो तीन सौ तीस की पेमेंट कर दिया। तो यहाँ पे अब कुछ भी नहीं बचा, ना टैक्स पेबल बचा ना लेजर बैलेंस बचा है। तो ये एक सौ पंचानवे तो आपको पता ही है क्या है। तो ये हो गया। तो आइए एंट्री देख लेते कैसे कैसे डाला है।
ऑल्ट एल करेंगे तो GST IGST आउटपुट यही बन रहा था ना टैक्स जमा कराने वाला। तो इसमें ये देखिए बिल्कुल करंट क्लोजिंग जीरो आ रहा है ना, तो ये लास्ट में तीन सौ तीस रुपये जमा कराने वाला बना था। ये ये वाली एंट्री तो मैंने आप लोगों को दिखा दी है, ठीक है ना। तीन सौ नब्बे आउटपुट डेबिट हुआ है और C G S T S G S T credit हुआ। तो ये देखिए जो लास्ट में हमारा तीन सौ तीस रुपये जमा कराने वाला क्रेडिट था वो हमने ये देखिए पेमेंट कर दिया है। तो पेमेंट की एंट्री कैसे डलेगी, ट्रांजेक्शन में, ट्रांजेक्शन में जाएंगे, अगर आप कैश है तो आप यहाँ पे कैश पेमेंट वाउचर में जाएंगे, ट्रांजेक्शन में जाके कैश है तो पेमेंट मोड कैश सेलेक्ट करेंगे, अगर बैंक है तो बैंक सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए बैंक और ये कैश दोनों आ गए, तो मैंने कैश किया है। तो यहाँ इसके बाद जीएसटी नेचर आपने GST payment to government select करना है। तो आईजीएसटी तीन सौ तीस रुपये हमने पेमेंट किया है। कैश डिपॉजिट इन बैंक, यहाँ पे आप जो भी लिख सकते हैं नरेशन, आपको जो बाद में एंट्री क्लियर हो जाए वो नरेशन लिखिए। तो इसके बाद इसको मैंने सेव कर दिया है। तो यहाँ पर जीएसटी पेमेंट टाइप आता है, ये बहुत ज़रूरी है, इसकी एडजस्टमेंट सही होनी चाहिए। तो रेगुलर में आएगा, ये पीरियड कौन सा इकतीस आठ, क्योंकि ये मेरा डेमो चल रहा है इसलिए मैं इसकी एंट्री हम सेम मंथ में तो कराते नहीं है टैक्स की पेमेंट, वो तो अगर अगस्त की रिटर्न है तो सितंबर में ही टैक्स जमा कराएंगे ना, पर ये डेमो होने के कारण मैं सेम डेट में ही टैक्स की पेमेंट डाली है मैंने। तो यहाँ पर आपने आईजीएसटी अपने आप उठा लेगा तीन सौ तीस रुपये, क्योंकि ये देखिए आईजीएसटी आउटपुट पे कर रहे हैं ना, अपने आप उठा लेगा। अगर नहीं आया तो आप खुद लिख लीजिए। तो यहाँ पे चालान नंबर, डेट वगैरह, जो आपको चालान जो रसीद रसीद मिलेगी ना वो सारी डिटेल इस पर डाल लेनी है। अगर चेक है तो चेक की सारी detail, bank name, I bank code वगैरह सब कुछ डाल के इसको कर लेना है सेव। तो तीन सौ तीस रुपये की ये देखिए पेमेंट हो गई है, ठीक है। ये देखिए आईजीएसटी आउटपुट के नाम पे हमने पेमेंट कर दी ना, डेबिट कर दिया है। ये देखिए कैश हमारा <coughs> क्रेडिट हो गया और आईजीएसटी अकाउंट आउटपुट का डेबिट हो गया, ये हो गया। और उसके बाद है GST Late Fees, एक ये एंट्री भी मैंने डाली है। और ये कैसे एंट्री डाली है, अकाउंट मैंने आपको बता दिया है जी कैसे क्रिएट करना है। एडमिनिस्ट्रेशन मा, मास्टर में जाके ये देखिए लेट फीस, एक्सपेंसेस, इंडायरेक्ट वगैरह ऐसे लिख के इसको सेव कर लेना है। ये हो गया। फिर alt L G S T late fees, तो ये देखिए, ये एंट्री डाली है मैंने, मोड, ये मॉडिफाई में दिखा रहा हूँ मैं, आप लोगों ने पेमेंट ऐड करना है, पेमेंट की एंट्री डालनी है इकतीस आठ। तो ये जो भी आपकी डेट होगी वही डेट आप डालेंगे। डेमो होने की वजह से मैंने इकतीस आठ में ही एंट्री डाल दिया। तो ये देखिए एस जी एस टी पच्चीस रुपये जी एस और पच्चीस रुपये सी जी एस टी लिख दिया मैंने शॉर्ट नरेशन में। GST Late Fees का मैंने अकाउंट कर, कर दिया। ऑल्ट एम करेंगे तब भी ये मॉडिफाई अकाउंट मास्टर में चला जाएगा। ये देखिए ऐसे मैंने लेजर क्रिएट किया। तो यहाँ पे नरेशन पे आप लिखिए, फिर इसको कर ली रेगुलर, इसको कर लीजिए सेव। तो रेगुलर करके यहाँ पे एंटर एंटर करना है, एंटर एंटर जो भी डिटेल सारा भर के। तो ये जैसे टेन रुपीज़ अगर इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट लिख दिया टेन रुपीज़, और फोर्टी रुपीज़ हमारा पेनल्टी है तो पेनल्टी पे फोर्टी रुपीज़ लिख दिया। ये पेनल्टी वही Late Fees ही है। तो ये नो टैक्स अप्लाइड आ रहा है तो इस पर यस ही आएगा। सेव this voucher, इसको सेव कर लेना। तो अब डिस्प्ले में जाएंगे, सेव कर लिया। अब जी डिस्प्ले में जाएंगे GST return, G S T R three B, इसको ओपन करेंगे। अगस्त की रिटर्न खोल रहे हैं, तो ये देखिए <clears throat> ये सारा कुछ आ गया, देखिए, ठीक है। ये हमारा सेल के ऊपर सारा आ गया, सेल छः हज़ार की सेल, नौ सौ, नौ सौ रुपये आई जी एस टी, साठ रुपये सी जी एस टी, साठ रुपये एस जी एस टी, ये सारा आ गया। इसके बाद फिर नीचे आ जाइए, ये आ गया all other I T C purchase के ऊपर आई जी एस टी एक सौ अस्सी रुपये था, इनपुट दो सौ पचपन, दो सौ पचपन सी G S T, S G S T, ये दोनों आ गया। तो इसके बाद ये एडजस्टमेंट आ गई, ठीक है। ये देखिए साठ रुपये था, साठ रुपये, ये साठ रुपये इसके साथ ये I T C जो हमारा परचेज पे साठ रुपये था उसके साथ, उसके साथ लेस हो गया। ये साठ रुपये जो था एस जी एस टी में जो साठ रुपये थे इनपुट उसके साथ एडजस्ट हो गया। तो ये दोनों तो हो गए, इस जीरो हो गए, इस दोनों के साथ एडजस्टमेंट होगी तो ये जीरो हो गया। तो बाकी हमारा ये नौ सौ रुपये है, नौ सौ रुपये की एडजस्टमेंट है। तो सेम वो मैंने आपको जीएसटी की समरी में भी बता ही दिया था। तो ये देखिए सबसे पहले नौ सौ रुपये है, माइनस हो जाएगा आई जी एस टी जो परचेज के ऊपर इनपुट है एक सौ अस्सी, ये लेस हो जाएगा, सात सौ बीस रह गया, और ये एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे भी लेस हो जाएगा, एक सौ पंचानवे माइनस एक सौ पंचानवे, तो ये तीन सौ तीस रुपये टैक्स जमा कराने वाला बता रहा है। तो ये देखिए टैक्सेस पेड इन कैश, ये हमने कैश में पेमेंट की है तीन सौ तीस रुपये, आपको एंट्री दिखा दी थी मैंने, तो कैसे एंट्री करनी है, ठीक है ना। तो ये ही तीन सौ तीस माइनस तीन सौ तीस, तो ये हो गया जीरो, कोई टैक्स नहीं जमा कराना हमने, टैक्स तो जीरो हो गया। और इंटरेस्ट जो दस रुपये की एंट्री मैंने इंटरेस्ट पे दिखाया था ये आ गया, और Late Fees ये फोर्टी रुपीज़ आ गया है, ठीक है। तो ये आ गया। तो आप जो जितना जितना आपको लगा है Late Fees आप उतने ही लिखेंगे इंटरेस्ट के लिए, जितना आपको अगर इंटरेस्ट लगा तो वो लिखेंगे। तो <clears throat> ये तो मैंने आपको जस्ट एंट्रीज शो करने के लिए वीडियो बनाई है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ भी समझ ना आया तो मुझे कमेंट बॉक्स पे लिखिए, मैं दोबारा फिर से समझाने की कोशिश करूँगा। तो <clears throat> अगर आप बिल्कुल न्यू है, पहले आपने अकाउंट्स की वीडियो वगैरह नहीं देखी तो आप मेरी पिछली वीडियो पे प्लेलिस्ट पे जाके मेरी बहुत सारी वीडियोस है, शुरू से स्टार्टिंग से देखना शुरू कीजिए तो आपको ये सब समझ आने लग जाएगा। ठीक है ना, क्योंकि जो अकाउंट्स है वो स्टेप बाय स्टेप चलना होता है, तभी हमें समझ आएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, तो धन्यवाद।